नमस्ते साथियों, इस Video में आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Right Info Club का वीडियो। मैं हूं आपका साथी Pradeep Maurya और आज के इस Video Mein Hum बात करने वाले हैं कि 12th ke baad doctor kaise bane. साथियों, अगर आप 12th पास कर चुके हैं, 12th में आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी यानी कि बायो सब्जेक्ट लिया था और आपका ड्रीम है doctor बनना, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। इसमें आपको हम सारा प्रोसेस बताने वाले हैं कि 12th ke baad आपको क्या करना होगा, एग्जामिनेशन जो देना होता है उसमें किस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, इसके अलावा अप्लाई करने के लिए क्या-क्या चीज़ें होनी ज़रूरी हैं, कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए, कौन-कौन से सब्जेक्ट होने ज़रूरी हैं, कौन सा कोर्स आपको करना होगा और वो कोर्स कितने साल का है, इसके रिगार्डिंग हम आपको बताएंगे। बस आपको वीडियो के एंड तक बने रहना। अगर आप इस वीडियो को, इस सिंगल वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो मैक्सिमम चांसेज हैं कि हर एक सवाल का जवाब आपको इस वीडियो से देखने को मिल जाएगा। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि 12th ke baad doctor बनने के लिए क्या करना होता है। साथियों, सबसे पहली चीज़, आपने 12th किया हो साइंस स्ट्रीम में, physics, chemistry, biology and English, इन विषयों के साथ में। कौन कौन से? फिजिक्स यानी कि भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, जीव विज्ञान है या फिर बायोटेक्नोलॉजी है, ठीक है, और इंग्लिश है। ये सब्जेक्ट अगर आपके पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं NEET exam के लिए। NEET क्या होता है? NEET national eligibility cum entrance test होता है। यूजी कोर्सेज में एडमिशन के लिए कराया जाता है एंड पीजी के लिए भी कराया जाता है, ठीक है। 12th पास student हैं तो आप एलिजिबल हैं किसके लिए? यूजी के लिए। तो आपको देना होता है NEET यूजी का एग्ज़ाम। इसके द्वारा आपको एडमिशन मिलता है Medical Courses में। यूजी यानी कि अंडर ग्रेजुएट जो Medical Courses हैं उनमें आपको एडमिशन मिलता है, जैसे कि MBBS, BDS, BHMS, इस तरीके के जो कोर्सेज हैं इनमें आपको एडमिशन मिलता है। तो NEET का एग्जामिनेशन देने के लिए ज़रूरी है कि आपने 12th किया हो या फिर आपने उसके समकक्ष परीक्षा पास की है physics, chemistry, biology and English, इन विषयों के साथ में किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से। आपने चाहे हिंदी मीडियम से 12th किया हो या फिर आपने इंग्लिश मीडियम से या फिर किसी अदर मीडियम से आप अप्लाई कर पाएंगे। बस आपका बोर्ड जो है या फिर यूनिवर्सिटी आपकी मान्यता प्राप्त होनी चाहिए। सवाल यहाँ पर यह भी आता है कितने परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी हैं NEET का एग्ज़ाम देने के लिए 12th में। तो ध्यान रखिएगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये जो तीन सब्जेक्ट हैं इनके आपके मिनिमम एग्रीगेट मार्क्स कितने होने चाहिए। अगर आप एक जनरल या फिर जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, यानी कि आप एक यूआर या फिर ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, तो कम से कम आपके 50% यानी कि 50% अंक होने ज़रूरी हैं, 50% मार्क्स होने ज़रूरी हैं। कौन कौन से सब्जेक्ट में? फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में, ठीक है। इसका एग्रीगेट का मतलब ये है कि आपकी जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी है तीन सब्जेक्ट हैं, इनके मार्क्स मिला करके, कुल मार्क्स मिला करके कम से कम आपके इतने हो रहे हैं, then आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा ये जो तीन सब्जेक्ट हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कम से कम आप इन सभी में पास हों, फिर इन तीनों के जो मार्क्स हैं इनको मिला करके कम से कम 50% हैं, then आप अप्लाई कर पाएंगे NEET exam के लिए। वहीं अगर आप एक एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी या फिर पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो ऐसे में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के जो एग्रीगेट मार्क्स हैं आपके 40% मार्क्स हैं यानी कि 40% हैं, तब भी आप आवेदन कर सकते हैं, NEET exam दे करके एडमिशन आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना ज़रूरी है एज लिमिट यानी कि उम्र सीमा, आयु सीमा।
आपकी एज कम से कम सत्रह वर्ष होना ज़रूरी है एडमिशन के टाइम। ध्यान रखिएगा, आप जिस साल यानी कि जिस ईयर में अप्लाई करने जा रहे हैं, फॉर्म भरने जा रहे हैं, उस ईयर के इकतीस दिसंबर तक आपकी एज कम से कम सत्रह वर्ष होनी चाहिए। सत्रह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। सत्रह वर्ष है या फिर उससे अधिक है देन आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके लिए कोई अपर एज लिमिट नहीं है, यानी कि इसके लिए कोई अधिकतम आयु सीमा नहीं है। कम से कम सत्रह वर्ष होनी चाहिए एंड अधिकतम चाहे जितनी भी हो आप फॉर्म भर सकते हैं, एग्ज़ाम दे करके एडमिशन आप ले सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये भी चीज़ आपको बेहतरीन तरीके से क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं NEET exam के पैटर्न के बारे में। तो साथ ही ये जो एग्जामिनेशन होता है इसमें आपको एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और ये होते हैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के, यानी कि इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ लेवल के क्वेश्चंस ये होते हैं। अब सवाल यहाँ पर आता है कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो साथियों फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये जो तीन सब्जेक्ट हैं इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं NEET के एग्जाम में, NEET यूजी के एग्जाम में। फिजिक्स से पूछे जाते हैं आपके 45 क्वेश्चंस यानी कि 45 क्वेश्चन। ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो सब्जेक्ट होते हैं वो टू सेक्शंस में डिवाइड होते हैं, section A and section B. तो बात करते हैं फिजिक्स की, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे सेक्शन ए में होंगे 35 यानी कि 35 क्वेश्चन और सेक्शन बी में होंगे 15 यानी कि 15 क्वेश्चंस। ध्यान रखिएगा सेक्शन ए के जो 35 क्वेश्चन है वो आपको अटैम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी के जो 15 क्वेश्चन यानी कि जो 15 क्वेश्चन हैं, 15 में से कोई 10 क्वेश्चन आपको हल करने होते हैं। इस तरीके से 35 ऊपर वाले और 15 में से 10 हल करने होते हैं। इस तरीके से क्या हो जाएंगे 35 10 45, ठीक है। तो एक सब्जेक्ट की आपको 45 क्वेश्चन को हल करना होता है। केमिस्ट्री की बात करें तो केमिस्ट्री में सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन, सेक्शन बी में 15 यानी कि 15 क्वेश्चन होंगे, 35 वो और 10 क्वेश्चन इसमें से हल करने होंगे। इस तरीके से 45 ये हो जाते हैं, ठीक है। तो 45 ऊपर 45 ये हो गए 90 क्वेश्चन यानी कि 90 क्वेश्चन। अब बात आती है बायोलॉजी की। तो बायोलॉजी में बॉटनी और जूलॉजी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बॉटनी के सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस होंगे, सेक्शन बी में 15 यानी कि 15 क्वेश्चंस होंगे। 35 ऊपर वाले हल करने हैं और 15 में से 10 हल करने हैं सेक्शन बी के, ठीक है। इस तरीके से 45 क्वेश्चन आपके ये हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं जूलॉजी की। तो बायोलॉजी में जूलॉजी भी होगा, इसमें सेक्शन ए में 35 क्वेश्चन होंगे, सेक्शन बी में 50 यानी कि 15 क्वेश्चन। सेक्शन ए के 35 क्वेश्चन आपको हल करने हैं, सेक्शन बी के जो 15 है 15 में से कोई 10 क्वेश्चन आपको हल करने हैं, ठीक है। इस तरीके से जूलॉजी के भी आपके 45 यानी 45 क्वेश्चन हो जाते हैं। इस तरीके से फिजिक्स के 45, केमिस्ट्री के 45 और बॉटनी जूलॉजी के 45 45 यानी कि 90। तो 90 और 90 कितने हो जाएंगे आपके 180 यानी कि 180 टोटल क्वेश्चंस आपको हल करने होते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको ध्यान रखना जरूरी है, क्वेश्चंस आपको टोटल 200 यानी कि 200 देखने को मिलेंगे, बट आपको हल करना है केवल 180 यानी कि 180 क्वेश्चंस आपको अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। बिकॉज देखिए एक सेक्शन में 35 क्वेश्चन होते हैं, जो 35 हैं उनको तो आपको सब हल करना है, बट सेक्शन बी के जो पंद्रह क्वेश्चन है उनमें से केवल दस क्वेश्चन ही आपको हल करना है। इस तरीके से दो सौ में से केवल एक सौ अस्सी क्वेश्चन आपको हल करने होते हैं। और ये जो एग्जामिनेशन होता है इसके टोटल मार्क्स होते हैं सेवन ट्वेंटी यानी कि सात सौ बीस, मैक्सिमम मार्क्स होते हैं सात सौ बीस, इसमें से आपको नंबर लाने होते हैं। क्वेश्चंस आपको एम सी क्यूज देखने को मिलते हैं। पेपर होता है आपका पेन एंड पेपर मोड में, यानी कि ऑफलाइन ये एग्ज़ाम कराया जाता है। ओ एम आर सीट पर आपको एग्ज़ाम देना होता है, बॉल पॉइंट के ज़रिए आपको सही आंसर को भरना होता है। बात करें कि नीट यूजी का जो एग्ज़ाम होता है इसको हल करने के लिए कितना समय आपको मिलता है, तो आपको मिलते हैं तीन घंटे बीस मिनट। अब सवाल यहाँ पर यह भी आता है कि पेपर किस लैंग्वेज में होता है, हिंदी में दे सकते हैं या फिर नहीं। तो साथ ही इसका जवाब है हाँ, ये पेपर आप केवल इंग्लिश में दे सकते हैं, हिंदी में दे सकते हैं, असामीज़ में दे सकते हैं, बंगाली, गुजराती, मलयालम, कन्नड़ा, मराठी, उड़िया, तमिल, तेलुगु, उर्दू, पंजाबी, इनमें से किसी भी लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। जब आप फॉर्म फिल करते हैं नीट यूजी का, उस समय आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है पेपर का, क्वेश्चन पेपर का, ठीक है। तो अगर आप केवल इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे देन आपको पेपर मिलेगा केवल इंग्लिश में। लेकिन अगर आप इंग्लिश के अलावा कोई अदर लैंग्वेज सेलेक्ट करते हैं फॉर्म भरते समय, तो ऐसे में आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा उसमें आपको आपने जिस लैंग्वेज को सेलेक्ट किया उस लैंग्वेज में क्वेश्चन होगा, इसके अलावा इंग्लिश में भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आप उनमें से इंग्लिश में क्वेश्चन देख करके या फिर हिंदी में देख करके क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। बट ध्यान रखना है किसी एक लैंग्वेज में आपको उत्तर देना। अगर हिंदी में उत्तर दे रहे हैं तो आपको हिंदी में, अगर अंग्रेजी में दे रहे हैं तो ऐसे में आपको अंग्रेजी में ही उत्तर देना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। अगर आप इसके बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, इसमें हमने लैंग्वेज के बारे में डिटेल में हर एक चीज़ बताई हुई है। तो साथियों अभी तक हमने जाना कि नीट का एग्ज़ाम कौन दे सकता है, क्वालिफिकेशन, परसेंटेज, एज कितनी होनी चाहिए। अब क्या करना होता है, जब आप नीट का एग्जामिनेशन दे देते हैं, क्वालिफाई कर लेते हैं, तब आपको काउंसलिंग के प्रोसेस के द्वारा आपको एडमिशन मिलता है Medical Courses में। जब आप काउंसलिंग के प्रोसेस में अपीयर हो रहे होते हैं, मतलब कि जब आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं, देन आपको अलग अलग कोर्सेज में, अलग अलग कॉलेजेस में अप्लाई करने का ऑप्शन रहता है। तो कौन सा कोर्स करना होता है doctor बनने के लिए, यह जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो समझिएगा, देखिए साथियों, अगर आप एलोपैथिक doctor बनना चाहते हैं तब आपको करना चाहिए MBBS course. MBBS का फुल फॉर्म होता है bachelor of medicine and bachelor of surgery. ये जो कोर्स है साढ़े पाँच साल में यानी कि फाइव पॉइंट फाइव ईयर्स में कंप्लीट होता है। फोर पॉइंट फाइव ईयर्स यानी कि साढ़े चार साल का जो समय होता है वो आपके कोर्स का होता है, एकेडमिक एजुकेशन उसमें होती है, और वन ईयर की यानी कि एक साल की इंटर्नशिप आपको करनी होती है। इस तरीके से टोटल कोर्स आपका कंप्लीट होता है फाइव पॉइंट फाइव ईयर्स में। अगर आप आयुर्वेदिक doctor बनना चाहते हैं, एज आ आयुर्वेदिक doctor अपना करियर बनाना चाहते हैं, देन आपको करना होगा B M S course. B M S का फुल फॉर्म होता है bachelor of Ayurvedic medicine and surgery. ये जो कोर्स है साढ़े पाँच साल यानी कि फाइव पॉइंट फाइव ईयर्स का होता है। इसमें साढ़े चार साल आपकी एकेडमिक एजुकेशन रहती है यानी कोर्स रहता है, और एक साल की इंटर्नशिप इसमें होती है। इस तरीके से साढ़े पाँच साल हो जाते हैं। तो ये कोर्स आप कर सकते हैं। अगर आप बनना चाहते हैं दांतों के doctor यानी कि डेंटिस्ट, देन आपको करना होता है B D S course. B D S का फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी। ये जो कोर्स होता है ये होता है पाँच साल का यानी कि फाइव ईयर्स का। इसमें चार साल यानी कि फोर ईयर्स रहता है एकेडमिक एजुकेशन और एक ईयर की यानी कि वन ईयर की इंटर्नशिप आपको करनी होती है।
अगर आप बनना चाहते हैं होम्योपैथिक Doctor, then आप कर सकते हैं BHMS course. इसका फुल फॉर्म होता है bachelor of homeopathic medicine and surgery. ये जो कोर्स है ये होता है 5.5 इयर्स का, जिसमें साढ़े चार साल यानी कि 4.5 इयर्स रहते हैं एकेडमिक एजुकेशन के और वन ईयर की इंटर्नशिप आपको करनी होती है। इस तरीके से 5.5 इयर्स का ये कोर्स हो जाता है। I hope आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर आप यूनानी Doctor बनना चाहते हैं देन आप कर सकते हैं BUMS course. ये जो कोर्स है 5.5 इयर्स यानी कि साढ़े पाँच साल में कंप्लीट होता है और इसमें 4.5 इयर्स का रहता है कोर्स और वन ईयर का इंटर्नशिप रहता है। इस तरीके से साढ़े पाँच साल हो जाते हैं। साथियों, अगर आप बनना चाहते हैं जानवरों के Doctor यानी कि पशु चिकित्सक आप बनना चाहते हैं, वेटरनरी Doctor बनना चाहते हैं, देन आप कर सकते हैं VVSc AH course यानी कि bachelor of veterinary science and animal husbandry, ये कोर्स आप कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि इस कोर्स की ड्यूरेशन क्या होती है, मतलब कि कितने साल का कोर्स है, तो इस कोर्स की ड्यूरेशन होती है 4.5 इयर्स प्लस वन ईयर की इंटर्नशिप होती है। इस तरीके से साढ़े पाँच साल यानी कि 5.5 इयर्स में ये भी कोर्स कंप्लीट होता है। अब यहाँ पर आपके मन में सवाल ये आ रहा है, सर ये जो कोर्सेज आपने बताया है medical degree courses, bachelor degree courses, इनमें एडमिशन कैसे होता है? क्या डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है 12th के मार्क्स के बेस पर या फिर कोई प्रवेश परीक्षा यानी कि Entrance Exams देना होता है? तो साथियों, हमने आपको NEET exam के बारे में बताया है। NEET यूजी का जो एग्ज़ाम होता है उसके द्वारा आप MBBS में एडमिशन ले सकते हैं, BAMS में एडमिशन ले सकते हैं, BDS में, BHMS में, BUMS में और BVSc AH, इसमें भी एडमिशन आप NEET के थ्रू ले सकते हैं। अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल ये भी आ रहा है, क्या सर NEET का एग्ज़ाम देना ज़रूरी है MBBS के लिए, BDS, BAMS, ये जितने भी कोर्सेज हैं इनके लिए? तो इसका जवाब है हाँ। इनमें से अगर आप MBBS में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर BAMS में या फिर BDS में या फिर BHMS में या फिर BUMS में, देन आपको NEET का एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। बात करें BVSc AH यानी कि bachelor of veterinary science and animal husbandry की, तो साथ ही ये जो कोर्स होता है वेटरनरी साइंस का, इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं NEET यूजी एग्ज़ाम के द्वारा। इसके अलावा जो स्टेट लेवल के Entrance Exams होते हैं उनके जरिए भी इसमें एडमिशन आप ले सकते हैं। मतलब कि इस कोर्स के लिए NEET मैंडेटरी नहीं है, NEET ज़रूरी नहीं है। ध्यान रखना है कि कुछ कॉलेजेस हो सकते हैं जिनमें आपको स्टेट लेवल के Entrance Exams के जरिए एडमिशन मिले और अधिकतर कॉलेजेस हो सकते हैं जिनमें आपको NEET exam के द्वारा ही इस कोर्स में भी एडमिशन मिले। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। अदर जो कोर्सेज हमने आपको पहले बताए हैं इनके लिए आपको NEET exam देना ज़रूरी है, देन आप एडमिशन ले पाएंगे। अब सवाल यहाँ पर आपके मन में ये भी आएगा, सर 12th के बाद NEET का एग्ज़ाम देंगे, NEET यूजी का एग्ज़ाम, उसके बाद हम मेडिकल कोर्स जैसे कि MBBS, BDS या फिर इनमें से कोई अदर कोर्स कर लेते हैं, क्या इतना ही डिग्री करने के बाद हम Doctor बन जाते हैं या फिर और भी डिग्री हमें करने की ज़रूरत होती है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री करने की ज़रूरत होती है? तो साथियों इसका जवाब है एस, यानी कि हाँ। देखिए, अगर आप नॉर्मली Doctor के तौर पर काम करना चाहते हैं एज अ Doctor, आप कर सकते हैं बैचलर डिग्री करने के बाद, बट अगर आप एक स्पेशलिस्ट Doctor यानी कि विशेषज्ञ Doctor बनना चाहते हैं तो ऐसे में आपको मास्टर डिग्री लेनी होती है, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या फिर डिप्लोमा आपको करना होता है। अगर आप MBBS, BDS इस तरीके का कोर्स करते हैं देन आप कर सकते हैं एमडी या फिर एमएस। एमडी का फुल फॉर्म होता है doctor of medicine and MS का फुल फॉर्म होता है मास्टर ऑफ सर्जरी। एमडी बात करें कितने साल का होता है, तो ये जो कोर्स है होता है दो से तीन साल का। इसकी ड्यूरेशन क्या होती है, टू टू थ्री ईयर्स, दो से तीन साल ड्यूरेशन होती है इस कोर्स की। बात करें मास्टर ऑफ सर्जरी यानी कि एमएस की, तो इस कोर्स की ड्यूरेशन होती है थ्री ईयर्स यानी कि तीन साल, ठीक है। तो बैचलर डिग्री कोर्स करने के बाद आप मास्टर डिग्री कोर्स यानी कि एमडी या फिर एमएस कर सकते हैं। साथियों, आप जिस फील्ड में स्पेशलिस्ट यानी कि विशेषज्ञ बनना चाहते हैं आप उस फील्ड में एमडी या फिर एमएस कर सकते हैं। साथियों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कम खर्चे में यानी कम रुपयों में किस तरीके से डॉक्टर बन सकते हैं, कम फीस में किस तरीके से MBBS या फिर कोई अदर बैचलर डिग्री कोर्स कर सकते हैं, तो उसका प्रोसेस हमने इस वीडियो में बताया है, आप देख लीजिएगा, बहुत हेल्प मिलेगी, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी जिसके जरिए आप कम फीस में भी डॉक्टर बन पाएंगे। उम्मीद करते हैं साथियों इस वीडियो से आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी और डॉक्टर बनने के सफ़र में आपको हेल्प करेगी। चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कीजिए, जिससे आपको ऐसा इन्फॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इसके अलावा आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट अपडेट मिलते रहते हैं करियर कोर्सेज एग्जाम से रिलेटेड, एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड। चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में। आप अपना ख्याल रखिए, मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए, ग्रो करते रहिए अपनी लाइफ में।